बाद है question number 8 निकाल रहा है हमकूर और इसमेंको क्या-कर information दी हुई है 10x है minus 4 by 3 और x जो है यहाँ पर angle है वो कहाँ लाई कर रहा है second quadrant में इसके बाद है question number 8 और question number 8 में में क्या information दी हुई है कि जो 10x है वो equal है minus 4 by 3 के और x की जो value है वो second quadrant में होगी मतलब जो आप यहाँ angle choose करेंगे वो second quadrant में है और हमें जो निकालना है वो है sin x by 2, cos x by 2 and 10 x by 2, half angles हमको find करने हैं अब देखो 10 अगर second quadrant में है, x sorry, तो x की value क्या होगी pi by 2 से pi के बीच में होगी और हमें यहाँ half angles निकालना है तो half angles में x by 2 inequality है, इस inequality में positive number से into करें तो कोई फरक पढ़ेगा नहीं, 1 by 2 से into कर रहे हैं, तो pi by 4, x by 2 और pi by 2 इसका मतलब है, जो x by 2 की value होगी, वो pi by 4 से pi by 2 के बीच में होगी फर्स कोडरेंट में होगी, तो यहाँ जो भी value x by 2 की निकालेंगे, sine, cos, tan, वो सब positive आईगी अब process देखो, अगर 10x है, यह हमने triangle बना लिया, यह x है, 10x 4 by 3, 10x का ratio टिखाता है, perpendicular और base का negative sign क्यों आया था, क्योंकि यह second coordinate में था, तो यहाँ से हम यह जानते हैं, यह 5 हो जाएगा perpendicular base, pythagoras apply, हम यहाँ से hyperteneuse निकाल सकते हैं, 5 हो गया, तो यहाँ सिर्म cos x निकालते हैं, cos x की value कितने हैं आईगी, base upon hyperteneuse, 3 upon 5 अब यह देखो कि second quadrant में cos कैसा होगा, negative, astc से, second quadrant में केवल sign positive होगा, और उसका reciprocal cos एक positive होगा, cos कैसा होगा, negative, तो यहाँ पर हम बाहर minus sign लगा लेते हैं, अब cos x का ऐसा formula है, जिसमें half angle आए, और cos के terms पर भी है, और sin के terms पर भी है, हम पहले cos के terms पर अप्लाई सकते हैं, लिखेंगे इसको twice cos square x by 2 minus 1 is minus 3 by 5, अब यह minus 1 उदरा जाएगा, तो plus 1 हो जाएगा, तो twice cos square x by 2, 1 plus का, तो 1 minus 3 by 5 which is 2 by 5, 5 उदर आएगा, 5 minus 3, 2 और नीचे 5 है, अब यहाँ से देखों, यह 2 और यह 2 cancel हो रहे हैं, तो cos square x by 2 is 1 by 5, या फिर cos x by 2 की value क्या होगी, दोनों side पे square root ले लेंगे, तो cos x by 2 is 1 by root 5, यहाँ के, 1 by root 5 cos x by 2 में fine के लिया, अब उनको fine क्या करना है, sin x by 2, अब धिरानेंगे, कि यहाँ पर value जो है, वो x by 2 की first coordinate में है, तो positive होगी, sin x by 2 दो तरीके से निकाल सकते हैं, या फिर cos का relation sin half angle के साथ उनको पता है, या फिर एक और relation उनको पता है, sin square x by 2, cos square x by 2 is 1, cos square की value 1 by 5 है, तो sin square कितना आ जाएगा, x by 2, इसकी value कितनी है, 1 by 5, या आएगा 1 minus 1 by 5 which is 4 upon 5, तो sin square x by 2 is 4 by 5, sin x by 2 is 2 upon under root 5, हमने दोनों साइट पर square root ले लिया, 2 upon root 5, अब हमें क्या चाहिए, अब यहाँ पर डिको, यह value जो है, पर्स कोडिंट में तो positive रही, अब हमें चाहिए tan x by 2, तो tan x by 2 is sin x by 2 upon cos x by 2, तो sin x by 2 हो गया, 2 by root 5, और cos x by 2, 1 by root 5, यह से cancel हो गया, तो tan x by 2 आएगा 2 के एक्वल, और फिर्स कोडिंट में है, positive भी रहेगा, तो यह जो box है, यह answers को represent कर रहा है, जो requirement ही हमारी, x by 2 है, cos x by 2 मिल गया, sin x by 2 आगया, और tan x by 2 गया, अब sin x by 2 अब इस तरीके से ना निकाल करके, एक और method से निकाल सकते हैं, method किया इस formula में आप identity user को supply कर लीजिए, आप लिख सकते हैं इसको, 1 minus twice sin square x by 2 is minus 3 by 5, अब यह अधर आजाएगा, 1 plus 3 upon 5 is twice sin square x by 2, ट्रांस्टर कर लिए, अब यहां पर दिखो किसना होगा, 5 plus 3, 8 upon 5 is twice sin square x by 2, यह से cancel होगा, 4 upon 5 is sin square x by 2, यह sin x by 2 क्या होगा, 2 upon root 5 is sin x by 2, जो हमने यहां पर पहले निकाल लिए identity से, दोनों अंसर सेम आएंगे, प्रोसेस दोनों में से किसी को भी एडॉप्ट कर सकते हैं,